DR BR Ambedkar का भारत को लेकर एक विजन था कि वो भारत देश में से पूर्ण रूप से जो कास्ट को लेकर भेदभाव होता है उसको मिटाना चाहते थे। पर अफसोस की बात है, आज भी हमारे देश में कई राज्यों में जाति भेदभाव देखने को मिलता है। कभी किसी दूल्हे को घोड़ी पर नहीं चढ़ने दिया जा रहा, कई व्यक्तियों को मंदिर के अंदर नहीं जाने दिया जा रहा, सिर्फ एक ही कारण की वजह से कि वो अनुसूचित जाति के हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। कास्ट सिस्टम लगभग 2000 साल पुराना है और उस टाइम कास्ट को बेसिकली पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया गया था और जो Dalits थे उनको सबसे निचली जाति माना जाता था। Dalits को सबसे निचली कास्ट होने के कारण सिर्फ छोटे-मोटे काम दिए जाते थे, जैसे कि साफ सफाई और अन्य प्रकार के भेदभाव किए जाते थे। उनमें से एक भेदभाव ये भी था कि शादी के दौरान अनुसूचित जाति वाले लोगों को घोड़ी पर चढ़ने नहीं दिया जाता था, सो कॉल्ड अपर कास्ट के द्वारा। और आप ये सुनकर बहुत हैरान होंगे कि लगभग 75 साल आज़ादी के बाद भी हमारे देश में ऐसे भेदभाव के कई किस्से आते हैं। इस वीडियो में देखिए कि जब एक अनुसूचित जाति का व्यक्ति घोड़ी चढ़ने लगा और अपनी बारात लेकर निकलने लगा तो कुछ सो कॉल्ड अपर कास्ट लोगों ने उसका विरोध किया और बारात को आगे नहीं जाने दिया। यह वीडियो कुछ ही देर पुराना है कि जब एक अनुसूचित जाति का व्यक्ति अपनी बारात निकालने लगा तब उसको 100 पुलिस कर्मचारियों की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि गांव के कुछ लोग उसको धमकियां दे रहे थे कि वो छोटी जाति का है और वो पूरे गांव में से बारात नहीं निकाल सकता। यहाँ तक तो फिर भी ठीक था, लेकिन कई जगहों पर धार्मिक स्थानों को भी बांटा जाता है। इस वीडियो में ही देख लीजिए आप कि कुछ लोगों को मंदिर के अंदर जाने से रोका जा रहा है, सिर्फ ये कहकर कि वो एक छोटी जाति को बिलोंग करते हैं।
नीची कौम की वजह से मंदिर में ना जान दे रहे हैं।
एक जनी बात करो, कोई भी आराम से एक जनी बात करो पहले।
दीदी देखो इन्हें चुप कर दे, एक जनी आवाज करन दे।
सगरी मत बोलो एक संग।
हाँ एक।
मंदिर ठाकुरन को है।
हम घर ना जाएंगे। ठाकुरन को पूरा।
ठाकुरन को है।
नोएडा जैसे डेवलप्ड सिटी में भी ये भेदभाव देखने को मिला, जब एक वेज बिरयानी बेचने वाले व्यक्ति को पीटा गया सिर्फ एक ही कारण की वजह से कि वो छोटी जाति से है। इसके अलावा यूपी के कई स्कूल्स में मुस्लिम Dalits के साथ भी बहुत भेदभाव देखने को मिलता है। ये केसेस जो मैंने आपको सुनाई, ये वो केसेस थे जो कि कैमरा पे रिकॉर्डेड थे। इसके अलावा डेली पता नहीं कितने ऐसे भेदभाव होते होंगे जो कि कैमरा पे रिकॉर्ड नहीं हो पाते। अब यहाँ पर मेरा प्रश्न है कि कब ये भेदभाव पूर्ण रूप से ख़त्म हो पाएगा और कब डॉक्टर BR Ambedkar का जो सपना था वो पूरा होगा। मेरी राय में हर एक व्यक्ति इक्वल है और इस भेदभाव को मिटाने के लिए नई गवर्नमेंट पॉलिसीज, एजुकेशन और जागरूकता फैलाने की ज़रूरत है। दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक थी। नीचे comment सेक्शन में अपनी राय दो कि आपके क्या विचार हैं कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को लेकर। धन्यवाद।